मित्रों, pi network की मेन स्क्रीन पर 27 December को end of the year tech update दिखा है, जो कि 2022 के वर्ष में क्या काम किया उसका ब्यौरा दिया है। ये अपडेट pi की टीम द्वारा किए गए काम पर केंद्रित है, जो pi के रिलेटेड है और दिलचस्प है। इस प्रोजेक्ट इंप्रूवमेंट्स के ये चार मेन पॉइंट्स हैं, आइए कुछ डिटेल में जानते हैं। pi टू डे 28 जून 2022 के बाद से pi कोर टीम ने mainnet migration, mass KYC, ecosystem building और अंत में ओपन मेननेट की पूर्ण तैयारी के लिए जो भी आवश्यक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके निर्माण में महत्वपूर्ण प्रगति की है। pi network enclosed mainnet के विकास करने के रास्ते पर अब एक अच्छे पॉइंट पर आ गया है, जिसमें pi दो मुख्य प्रायोरिटी पर ध्यान केंद्रित करता है, बड़े पैमाने पर केवाईसी करना और उपयोगिता बढ़ाकर pi के इकोसिस्टम को मजबूत बनाना। ओपन मेननेट लाने की दिशा में प्रगति के लिए ये दोनों आवश्यक कदम है। Mass mainnet migration Pi two day 28 जून से शुरू किया गया है। पूरी तरह से माइग्रेट किए गए पायोनियर्स अब pi मेननेट ब्लॉकचेन पर काम कर रहे हैं और एनक्लोज्ड नेटवर्क के दिशा निर्देशों के आधार पर pi इकोसिस्टम के भीतर pi का उपयोग कर रहे हैं। जिन्होंने मेननेट चेकलिस्ट को पूरा कर लिया है, वे मोबाइल फ़ोन ऐप से मेननेट ब्लॉकचेन पर उनके वॉलेट के पते पर अपने ट्रांसफरेबल बैलेंस को माइग्रेट कर सकते हैं। दोस्तों, ये चीज़ समझते हैं कि pi के दो लेयर हैं, एक है आपका pi ऐप और दूसरा है pi ब्लॉकचेन पर आपका एड्रेस। pi ऐप मोबाइल में है जहां पर pi जनरेट करके pi बनाए जाते हैं और ये बनाए हुए pi को उसके मेननेट ब्लॉकचेन वाले एड्रेस पर यानी अपने वॉलेट में भेजना होता है, क्योंकि वहीं से भविष्य में आप आपके pi से लेन देन कर सकेंगे। आपके उस वॉलेट की चाबी है पासफ्रेज, जिसको एक खजाने की चाबी की तरह संभाल कर रखना होता है। pi बनाकर माइग्रेट कर लिए यानी सातवां स्टेप क्लियर करके pi को आपने अपने वॉलेट में ट्रांसफ़र कर लिए। उसके बाद अगर पासफ्रेज गुम हो गए या भूल गए तो वो pi को कहीं से भी किसी भी तरह रिकवर नहीं कर सकेंगे। ये बात याद रखनी है और पासफ्रेज भी कहाँ रखे हैं वो भी याद रखने हैं। आगे लिखा है, मेननेट माइग्रेशन के लिए किया गया कार्य तीन गुना ज़्यादा था। इन पॉइंट से जानने को मिलता है कि मोबाइल में pi जनरेट करने के बाद माइग्रेशन हो जाने तक कितनी सारी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है वो कहा गया है। जैसे कि एक मोबाइल से ही माइनिंग हुआ है, न कि दो मोबाइल से। अकाउंट वेरीफाइड है, केवाईसी पास किया है, मेननेट के चेकलिस्ट कंप्लीट किए हैं, पायोनियर ने कोई गलती नहीं की है, उसके खिलाफ किसी ने कंप्लेन नहीं की है। ये सब ध्यान में लेने के बाद वो सब जगहों से निकले हुए डेटा का पूरा चेकिंग हो और उसके बाद ही माइग्रेशन हो, और ऐसी माइग्रेशन सिस्टम को बड़े पैमाने पर लागू किया जा सकता है, उसकी तसल्ली होना भी अनिवार्य था। उसके साथ साथ इन सभी जगहों से मिला हुआ कंफर्मेशन सही और सटीक हो, कुछ गड़बड़ी हो तो माइग्रेशन न हो, किसी स्टेप पर या कुछ वजह से रुके हुए माइग्रेशन फिर से हो सकें और इस पूरी प्रोसेस में यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा हो, उसका पूरा ख्याल रखा गया था। ये चार पॉइंट में से तीन पॉइंट की जानकारी आपको इसी metamitra चैनल के पिछले वीडियो में मिल जाएगी।
सिर्फ ये चौथा पॉइंट है वो कुछ नया आ रहा है जो जानने योग्य है। वो ये है कि वॉलेट में pi के आने के बाद यानी अवेलेबल pi को भी फिर से लॉक किया जाए ऐसा कुछ बनेगा। जिस तरह बैंक अकाउंट में फिक्स डिपॉजिट होती है ठीक उसी तरह। ये मस्त चीज़ सोची है क्योंकि वॉलेट के पासफ्रेज भी किसी ने जान लिए तो वॉलेट में लॉक रखे हुए उतने pi को कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो तो उतने समय तक लॉक ही रहेंगे और हैकर भी उसका कुछ नहीं कर सकेगा। तो ये खजाने के अंदर रखा हुआ दूसरा खजाना होगा जो सिर्फ और सिर्फ उसका समय आने पर ही खुलेगा। तो उसके सच्चे मालिक उस pi के पायोनियर को भी शांति होगी और तब तक उसे उस pi को बचाने का समय भी मिलेगा। है ना मस्त चीज़। तो इसलिए भले समय लगता है, समय लगने दीजिए, अभी तो आप सिर्फ pi का माइनिंग कीजिए। दूसरा मुख्य पॉइंट है केवाईसी सॉल्यूशन। तो इसके बारे में भी इसी metamitra चैनल पर इस वीडियो में उसकी पूरी डिटेल जानने को मिलेगी। तीसरा मुख्य पॉइंट है Pi platform and ecosystem plus community. यहाँ लिखा है हमने एनक्लोज नेटवर्क के दो मुख्य लक्ष्यों में से एक जो है वो उसकी इकोसिस्टम, उसको बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण प्रयास किए हैं ताकि pi का रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सामान्य तरीके से रोज़ाना उपयोग किया जा सके। उसके लिए कई सारी नई सुविधाओं को तैनात किया गया है और कुछ सुविधाएं डेवलपमेंट में है। कोर टीम जो है वो हैकेथॉन, कम्युनिटी डेवलपमेंट सपोर्ट और दूसरी कंपनियों के बिजनेस के साथ पार्टनरशिप के माध्यम से इसका निर्माण कर रही है। तो इस विशिष्ट प्रयोजन के लिए तीन कार्य किए गए हैं जो pi के मेननेट के साथ जुड़ने के लिए pi की सिस्टम डेवलपमेंट किट यानी एसडीके बनाना और उस एसडीके में विभिन्न उपयोगी फंक्शनलिटी बनाना ताकि नए डेवलपर्स और अन्य कंपनियां pi के पायोनियर्स के लिए उपयोगी ऐप बना सकें। उसके लिए डेवलपर्स को प्रोत्साहित करना और उन्हें तकनीकी मार्गदर्शन देना ये सब शामिल है। इसके छह मुख्य टेक्निकल फीचर्स को डिटेल में बताया है, पर हम इसमें से जो हमारे काम के हैं और जो अभी तक हमको देखने को मिले हैं सिर्फ उसके बारे में ही शॉर्ट में चर्चा करेंगे। पहला है हैकेथॉन, जो एक सामान्य उदाहरण से समझेंगे। फ़र्ज़ करो कि एक कंपनी ने सबसे पहले एक आलू उगाया था यानी बनाया था। वो कंपनी अब दुनिया में सबको इस आलू से क्या-क्या बन सकता है उसके लिए बुलाती हैं। सभी लोग उस आलू को देखकर, उसको चख कर, उसके गुण जानकर अपने-अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। उनको कुछ दिनों का समय दिया जाता है और वे अपने उस आइडिया से आलू से बनी खाने की आइटम बनाते हैं। तो दोस्तों उसके बाद जो रिजल्ट मिलता है वो आप जानते हैं। सिर्फ एक आलू से आलू की सब्जी, आलू के पराठे, आलू मटर सैंडविच, आलू के वड़े और उससे वड़ा पाव, मसाला डोसा का स्टफिंग, पकोड़े, फ्रेंच फ्राइज और न जाने कितनी आइटम बनती है, है ना। इसी तरह pi भी क्रिप्टो विश्व में एक आलू जैसा काम कर रहा है। वो जानने के लिए उसके लिए हैकेथॉन का आयोजन होता है। ऐसी ही हैकेथॉन दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटी में pi की टीम ने की थी और अब जनवरी में भी हैकेथॉन होगी। उसके लिए नए डेवलपर्स के आसान रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से लेकर उनके विचार अनुसार उनको रिसोर्सेज उपलब्ध करवाना, सर्वर में एक्सेस देना, डेवलपमेंट में मार्गदर्शन करना, उनकी ऐप को pi ऐप इंजन का उपयोग करने देना ताकि बड़े पैमाने पर वो काम करने के लिए सक्षम है भी या नहीं उसका पता चल सके।
इन सभी फैसिलिटीज़ के लिए एसडीके, डेवलपर पोर्टल और पाई ऐप इंजन वर्जन 2 को इसी साल बनाया गया था। आगे है एमवीपी डेवलपर वॉलेट, यानी डेवलपर्स को ऐसा वॉलेट उपलब्ध करवाना जिससे वो अपनी ऐप में मेननेट ब्लॉकचेन पर पाई के ट्रांजैक्शन का टेस्टिंग कर सकें। उस वॉलेट में बहुत ही कम और सिर्फ काम के ही फंक्शन होते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि पाई चेन मॉल जैसे थर्ड पार्टी ऐप पर सामान बेचने वाले ने सामान बेचा, पर उसके पाई तो पाई चेन मॉल के उसके अकाउंट में ही रहते हैं। तो ऐसी जो भी यूटिलिटी ऐप है उसमें उस ऐप स्पेसिफिक वॉलेट बनाए जाते हैं, यानी कि वो ऐप में आपके अकाउंट में पाई रहते हैं। ये फीचर जनवरी में डेवलपर्स के लिए उपलब्ध होगा जो उस हैकेथॉन का हिस्सा बनेंगे। ऐसी यूटिलिटी ऐप में सब ट्रांजैक्शन की टेस्टिंग अच्छी तरह हो जाने पर ही तो उसको पाई की टीम ऑफिशियली अनाउंस करेंगी। इसलिए ऐसी कोई भी थर्ड पार्टी ऐप पर अपनी नज़र बनाए रखें और अभी सिर्फ जो हो रहा है उसे ऑब्जर्व करना ही उचित है। आगे पाई के चैट फीचर के बारे में बताया है। पाई के चैट में बहुत बदलाव आने वाले हैं। भविष्य में बनने वाली कोई भी ऐप पाई के चैट का सीधा उपयोग करके अपने ऐप में इंटीग्रेट करेंगी, जिसे पायोनियर सीधा एक दूसरे के साथ उस ऐप में ही कनेक्ट हो सकेंगे। उदाहरण के तौर पर अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर डायरेक्ट सेलर का कांटेक्ट करके उसके साथ प्रोडक्ट के बारे में चैट कर सकेंगे। तो ऐसे बहुत छोटे-छोटे टेक्निकल फीचर और अपडेट हुए हैं जिसका प्लान नहीं था। इसलिए आगे बताया था कि pi network में इस साल तीन गुना ज़्यादा काम हुए हैं और ये सब मूलभूत कार्य हैं जो पाई की उपयोगिता आधारित इकोसिस्टम के लिए ज़रूरी है और ओपन मेननेट के लिए एक आवश्यक तैयारी। आगे 2023 की ओर देखते हुए और भी कुछ कहा है। हमारा विज़न दुनिया की सबसे ज़्यादा सम्मिलित पीयर टू पीयर इकोसिस्टम बनाना और बेहतर ऑनलाइन एक्सपीरियंस करवाना है, जिसमें पाई का उपयोग हो और पाई दुनिया में सबसे व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाली क्रिप्टो करेंसी हो। हम 2023 में आने वाले समय के लिए बहुत उत्साहित हैं। मेननेट की अगली अवधि तक पहुंचने के हम सभी के लक्ष्य की दिशा में निर्माण का एक और वर्ष आरंभ होने जा रहा है। एक डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क के निर्माण के लिए डिसेंट्रलाइज्ड प्रयास आवश्यक हैं। यानी दोस्तों, इसका मतलब ये है कि ये सारा बहुत कुछ बनाने के लिए, इस पूरी क्रांति लाने के लिए जो प्रयत्न करने हैं वो सबको करने हैं। यह प्रयास केवल किसी एक छोटे ग्रुप पर नहीं, बल्कि सभी पायोनियर्स पर एक साथ टिका हुआ है। इसलिए हम सब पायोनियर्स में से भी किसी को कुछ प्रयत्न करने होंगे। जैसे हम में से कोई मार्केटिंग में अच्छा है तो अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट जैसी बड़ी कंपनियों को पाई के बारे में बता सकते हैं, या फिर कोई भी एसएमई को अप्रोच कर सकते हैं। 2023 में पायोनियर कहाँ और कैसे नेटवर्क को आगे विकसित कर सकते हैं उसके बारे में अधिक कम्युनिकेशन और मार्गदर्शन प्रदान किया जाएगा। हम जानते हैं कि आप आतुर हैं, उत्सुक हैं और हम भी हैं। चीयर्स! और हम आपको नए काम, नए विचारों और पाई समुदाय के लिए नए अवसरों से भरे नए साल की शुभकामनाएं देते हैं।